मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका अपना YouTube channel motive happy study पर। हम लोग SSC में टीसीएस द्वारा अब तक पूछे गए सभी प्रश्नों के आधार पर SSC GD 2025 और SSC के सभी एग्जाम के लिए सब्जेक्ट वाइज जीके जीएस और करंट अफेयर की सटीक और शानदार तैयारी कर रहे हैं। इससे आपकी तैयारी को सटीक डायरेक्शन और परीक्षा में बेहतर लाभ मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये पॉलिटी का आपका है class 10 वीडियो, ठीक है, जिसमें कि पहला क्वेश्चन है कि भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, है ना। भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है भारत का महान्यायवादी, ठीक है। भारत का महान्यायवादी है, ये भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है, तो वो कहलाता है महाअधिवक्ता, ठीक है, याद रखना महाअधिवक्ता। ये सभी ऐसे प्रश्न हैं जो कि कभी काफ़ी महत्वपूर्ण है और एग्जाम में बार-बार ये आते रहता है, ठीक है। तो ध्यान रखना, यहाँ से कुछ और भी प्रश्न पूछा जाता है इससे, ठीक है। जैसे कि भारत का महान्यायवादी जो है ये किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 76 में है। फिर एक प्रश्न आएगा कि भारत के महान्यायवादी को नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है, ठीक है। तो ये याद रखना है, राष्ट्रपति महान्यायवादी की नियुक्ति करता है। फिर राज्य में अगर चलते हैं तो राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी है महाअधिवक्ता, और महाअधिवक्ता किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 165 में है। और राज्य का जो सर्वोच्च विधि अधिकारी है महाअधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य का राज्यपाल करता है, ठीक है। तो ये याद रखना है, ठीक है। अगर प्रश्न ऐसे भी पूछा जाए कि भारत सरकार का कानूनी सलाहकार कौन होता है, ठीक है, ये सभी प्रश्न आप नोट करते जाइएगा। ये सब कतई जहर प्रश्न है जो कि आपको सभी एग्जाम के लिए फायदेमंद रहेगा, चाहे कोई भी आप एग्जाम दीजिए, ठीक है, सभी एग्जाम को फोड़ने के लिए काफ़ी है। तो इसलिए नोट बनाते जाइएगा। और हमको आपको जो है ना सिस्टमेटिक ढंग से जो अति महत्वपूर्ण प्रश्न होता है वो अलग से मतलब हम आपको तैयार करके आपको सिस्टमेटिक ढंग से आपको बताते हैं, ठीक है, ताकि कन्फ्यूजन भी दूर हो और आपको आसानी से याद भी रहे सभी महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। तो देखिए दो प्रश्न यहाँ से हो जाता है, भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी पूछे या तो भारत सरकार का कानूनी सलाहकार पूछे तो कौन हो जाएगा? महान्यायवादी, ठीक है। उसी तरह राज्य सरकार का कानूनी सलाहकार कौन होता है? तो वो होता है महाअधिवक्ता, ठीक है। तो ये याद रखना है, है ना, राज्य सरकार का कानूनी सलाहकार महाअधिवक्ता होता है, ठीक है। अच्छा, करंट अफेयर में भी याद रखना आपको, वर्तमान में भारत का महान्यायवादी कौन है? तो आर वेंकट रमनी है, ठीक है। वर्तमान में भारत का महान्यायवादी कौन है? आर वेंकट रमनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रमुख मुख्य न्यायाधीश बने? भारत के प्रथम, है ना, भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन बने? तो भारत का प्रथम पहला जो मुख्य न्यायाधीश कौन थे? वो थे हीरालाल जे कानिया, है ना, हीरालाल जे जे की सुनदास कानिया, ठीक है। या तो कभी हरीलाल भी देगा या तो हीरालाल देगा, ठीक है। तो हरीलाल या तो हीरालाल जे कानिया शॉर्टकट में बोलते हैं, ठीक है। तो ये भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश बने थे, ठीक है। अब इसी तरह के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि एग्जाम में आता है और कंफ्यूजन ना हो इसलिए सभी को एक साथ देखते हैं, ठीक है। अगर पूछा जाए कि सुप्रीम कोर्ट का पहली महिला न्यायाधीश कौन थी, तो वो थी फातिमा बीबी। कौन बीबी? तो फातिमा बीबी, ठीक है। ये है सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश, ना कि मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में अभी तक कोई भी महिला मुख्य न्यायाधीश नहीं बनी है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, ये सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश थी फातिमा बीबी। और एक प्रश्न आता है कि हाई कोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश वो कौन बनी थी? तो पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी थी लीला सेठ, जो कि हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश बनी थी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुआ था? सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुआ था और 28 जनवरी 1950 से अस्तित्व में आया था। हाई कोर्ट किस अनुच्छेद में है? तो हाई कोर्ट है अनुच्छेद 214 में। और सुप्रीम कोर्ट आप लोग को बार बार बताते हैं, आपको याद भी हो गया होगा, ठीक है, इसलिए बार बार बताते हैं ताकि आपको आसानी से ये सभी महत्वपूर्ण प्रश्न याद हो जाए, ठीक है। हाई कोर्ट है अनुच्छेद 214 में और सुप्रीम कोर्ट क्या बताएं, ये एक को इधर कर देना, यानी कि वन टू फोर, एक सौ चौबीस में है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। और रही बात क्या, वर्तमान में भारत का चीफ जस्टिस कौन है? तो वो है डी वाई चंद्रचूड़ है। नेक्स्ट है, ये सभी प्रश्नों को ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है कि सर्वोच्च न्यायालय के अधिकारियों और सेवकों को या उनके संबंध में देय पेंशन पर प्रभारित की जाती है, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय के अधिकारियों सेवकों को ये पेंशन या तो भत्ता ये कहाँ से मिलती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत का संचित निधि से, ठीक है। जैसे राष्ट्रपति का वेतन भी भारत के संचित निधि से दिया जाता है। सर्वोच्च न्यायालय के जैसे मुख्य मुख्य न्यायाधीश के वेतन कहाँ से दिया जाता है? तो भारत का संचित निधि से दिया जाता है। और भारत का संचित निधि ये किस अनुच्छेद में है? तो संचित निधि है अनुच्छेद दो सौ छियासठ में, ठीक है। अब अच्छा, यहाँ पर है आरबीआई। आरबीआई की स्थापना कब हुआ था? तो आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुआ था, ठीक है। आरबीआई भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, यहाँ से कई प्रश्न पूछा जाता है। आरबीआई की जैसे स्थापना कब हुआ? तो 1 अप्रैल 1935 को। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो सी डी देशमुख थे। और आरबीआई का वर्तमान गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास है। बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? आरबीआई को। मौद्रिक नीति कौन जारी करता है? आरबीआई। और आरबीआई से क्या पूछा जाता है? भारत का जो है केंद्रीय बैंक वो कौन सा है? तो वह भी है आरबीआई है ना, भारतीय रिजर्व बैंक, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। और भारत के वित्त आयोग की बात करते हैं तो प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो केसी नियोगी थे। अब वर्तमान में सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो अरविंद पनगड़िया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 20 जुलाई 2021 को उच्चतम न्यायालय ने भारतीय संविधान के भाग नौ बी के कुछ प्रावधानों को रद्द कर दिया। भाग नौ बी किससे संबंधित है? तो भाग नौ बी किससे संबंधित है? देखिए भाग नौ, भाग नौ ए और भाग नौ का बी, ये तीनों काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये तीनों को याद रखना है कि तीनों में क्या क्या है, ठीक है। भाग नौ, भाग नौ के ए, भाग नौ के बी में। तो भाग नौ के बी में है आपको ये मिलेगा सह, ये सहकारी समितियाँ, ठीक है, सहकारी समितियों के बारे में दिया हुआ है, ठीक है, सहकारी समितियों से संबंधित है भाग नौ के बी में। भाग नौ में क्या है? तो इसमें है पंचायती राज, भाग नौ में है पंचायत, भाग नौ के ए में है नगर पालिका, भाग नौ के बी में सहकारी समिति है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। पंचायत की बात करते हैं तो पंचायत है, पंचायत को संवैधानिक दर्जा कब मिला? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे के तहत उन्नीस सौ तिरानवे में ये लागू हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे में इसको संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ था तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत, ठीक है। ये पंचायत है तिहत्तरवां और नगर पालिका है चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में इसको भी मिला था, ठीक है। और पंचायत की बात करते हैं तो पंचायत है ग्यारहवीं अनुसूची में, ठीक, और नगर पालिका है बारहवीं अनुसूची में। ये सब काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, ये सब ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से किसके पास किसी अपराधी के दंड को क्षमा करने, प्रविलंबित करने या कम करने की शक्ति है? तो ये आसान क्वेश्चन है ना, आपको मालूम होगा कि क्षमा किस अपराधी के दंड को क्षमा कौन कर सकता है? तो राष्ट्रपति करता है, ठीक है। तो राष्ट्रपति ऑप्शन नंबर थ्री में है, राष्ट्रपति इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। और राज्यपाल भी क्षमा करता है, लेकिन राज्यपाल में क्या है, मृत्युदंड क्षमा नहीं कर सकता है। राष्ट्रपति जो है मृत्युदंड को भी क्षमा कर सकता है, ठीक है। अब यहाँ से कुछ प्रश्न आता है, जैसे कि राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति किस अनुच्छेद में, तो अनुच्छेद बहत्तर में है, और राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति अनुच्छेद एक सौ इकसठ में है, ठीक है। राष्ट्रपति की बात करते हैं और यहाँ से कुछ अनु अनुच्छेद जो कि पूछा जाता है, राष्ट्रपति का पद किस अनुच्छेद में, अनुच्छेद बावन में, ठीक है। और राष्ट्रपति पर महाभियोग अनुच्छेद इकसठ में, और महान्यायवादी की नियुक्ति अनुच्छेद छिहत्तर में, और जो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद 148 में, ठीक है। तो ये सभी अनुच्छेद कतई जहर है, ये सबको याद रखना है आपको। नेक्स्ट है, दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विवाद सर्वोच्च न्यायालय के देश के अधीन आता है। तो दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विवाद ये सर्वोच्च न्यायालय के किस अधिकार के अंतर्गत आता है? तो ये आता है मौलिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है, ठीक है। देखिए सर्वोच्च न्यायालय को जो मुख्य रूप से जो क्षेत्राधिकार प्राप्त है वो है मौलिक क्षेत्राधिकार, सलाहकार क्षेत्राधिकार और अपीलीय क्षेत्राधिकार, ठीक है। तो ये जो दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विवाद है वो मौलिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट के जो मूल क्षेत्राधिकार है उसका उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो मौलिक क्षेत्राधिकार का उल्लेख है अनुच्छेद 131 में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। और सुप्रीम कोर्ट के पास जो क्षेत्राधिकार है मूल क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार और सलाहकार क्षेत्राधिकार, ये याद रखना है। नेक्स्ट है, भारत के संविधान का या तो के अंतिम व्याख्या व्याख्याकार है। तो भारत के संविधान का अंतिम व्याख्याकार कौन होता है? तो होता है सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के बारे में आपको बताते हैं। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के बारे में बनाते हैं। हाई कोर्ट किस अनुच्छेद में? तो 214, और सुप्रीम कोर्ट किस अनुच्छेद में? तो 124 है। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुआ था? तो वो था 26 जनवरी 1950 का। सुप्रीम कोर्ट के पहले न्यायाधीश कौन थे? तो हीरालाल जे कानिया थे। वर्तमान न्यायाधीश कौन है? तो डी वाई चंद्रचूड़ है। तो ये सभी प्रश्नों को हमेशा याद रखना है। नेक्स्ट है, टाइप एट क्वेश्चन आता है, यानी कि टाइप एट में आपको सभी प्रश्न मिलेगा पंचायत और नगर पालिका से रिलेटेड आएगा, ठीक है। तो इसमें टाइप वाइज प्रश्न दिया हुआ है। इससे क्या होता है, जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो, और जो तो हार्ड से हार्ड प्रश्न क्या होता है, जब एक ही टाइप के ज़्यादातर प्रश्न करते हैं तो आसान हो जाता है, ठीक है। तो इसमें पंचायत और नगर पालिका से रिलेटेड है। ये जो टाइप है एट वो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, खास करके बिहार के एग्जाम के लिए, क्योंकि पंचायत और नगर पालिका काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर हो जाता है, ठीक है। तो इसमें पंचायत और नगर पालिका से रिलेटेड आएगा। तो पंचायत राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? तो पंचायत राज प्रणाली ये पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? तो सबसे पहले लागू हुआ था राजस्थान में, ठीक है। राजस्थान के नागौर जिला में पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले लागू हुआ था। तो दो राज्य पूछा है तो राजस्थान और आंध्र प्रदेश में हुआ था, ठीक है। पंचायती राज जैसे डायरेक्ट अलग से क्वेश्चन आता है कि पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले किस राज्य में लागू हुआ था, तो राजस्थान टिक करना है, ठीक है, ध्यान रखना है। राजस्थान के नागौर जिला में दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को लागू हुआ था, ठीक है। अब यहाँ पर पंचायत और नगरपालिका से रिलेटेड सभी कतई जहर प्रश्नों को नोट करिएगा, ठीक है। देखिए पंचायत की बात करते हैं, एक तरफ लिखिएगा पंचायत, क्योंकि जब भी आपके पास पंचायत से रिलेटेड क्वेश्चन आए या तो नगर पालिका से, तो दोनों को एक साथ रिवीजन करना है, ठीक है। ये है नगर पालिका। तो पंचायत को किस संविधान संशोधन के तहत, ये पंचायत को किस संविधान संशोधन के तहत संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत, ठीक है। और वही नगर पालिका, ये हो जाएगा चौहत्तरवां संविधान संशोधन। पंचायत जो है किस अनुसूची में है? तो ग्यारहवीं अनुसूची में है। नगर पालिका बारहवीं अनुसूची में है। पंचायत किस भाग में है? तो भाग नौ में है, और नगर पालिका भाग नौ के ए में है, ठीक है। तो ये सभी याद रखना है। अच्छा, जो एक प्रश्न पूछा जाता है कि पंचायत राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा कितने तारीख को दिया गया, कौन सा तारीख था वो? तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, ठीक है। पंचायत को याद रखना है, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे पंचायत को संवैधानिक दर्जा मिला था। और यही 24 अप्रैल से एक प्रश्न पूछा जाता है कि पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को ही मनाया जाता है। यहीं से डेट आया है 24 अप्रैल, क्योंकि 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ था पंचायती राज व्यवस्था को, ठीक है। तो ये 24 अप्रैल पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। 24 अप्रैल को ही सचिन तेंदुलकर का बर्थडे मनाया जाता है, तो पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। और यहाँ से दो प्रश्न ये आता है कि द्विस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का सुझाव किसने दिया था? तो द्विस्तरीय दिया था अशोक मेहता, ठीक है। दो नाम है, एक है अशोक मेहता और एक है बलवंत राय मेहता, ठीक है। तो ये दोनों नाम याद रखना है। द्विस्तरीय दिया था, देखिए द्विस्तरीय ये अशोक मेहता, और त्रिस्तरीय जो है ये दिया था कौन? बलवंत राय मेहता, ठीक है। ये दोनों को आसानी से याद रहे, कन्फ्यूजन कभी ना हो कि दूसरा कौन, दो स्तरीय त्रिस्तरीय कौन दिया, तो ऐसे इसको याद रखना है। ये क्या है? बलवंत राय मेहता, ठीक है। तो जैसे कि अभी पढ़ लिए हैं, बाद में कभी एग्जाम में अगर आ जाता है तो कन्फ्यूजन हो जाते हैं कि द्विस्तरीय या त्रिस्तरीय कौन दिया, अशोक मेहता दिया था या तो बलवंत राय मेहता दिया था। तो कभी कन्फ्यूजन ना हो तो इसको ऐसे याद करिए। देखिए द्विस्तरीय पूछेगा, द्विस्तरीय पंचायती राज का सुझाव किसने दिया था? तो दिया था अशोक मेहता। इसमें दो, दो शब्द रहेगा, अशोक मेहता, ठीक। त्रिस्तरीय वाला तीन शब्द रहेगा, बलवंत राय मेहता, ठीक है। तो ये आसानी से याद रहेगा। त्रिस्तरीय तीन शब्द वाला बलवंत राय मेहता, और द्विस्तरीय का सुझाव किसने दिया? तो दो शब्द वाला अशोक मेहता, ठीक है। तो ऐसे याद रख लेना है। चलिए इतना सारे चीज़ें नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है, पंचायती राज की संरचना है, तो पंचायती राज की संरचना कैसी है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, जिला पंचायत, ब्लॉक पंचायत, ग्राम पंचायत और ग्राम सभा। ठीक है, जिला पंचायत, ब्लॉक पंचायत, ग्राम पंचायत और ग्राम सभा। पंचायती राज का संरचना है जिला पंचायत, ब्लॉक पंचायत, ग्राम पंचायत और ग्राम सभा। ठीक है, देखिए भारत में पंचायती राज प्रणाली के द्वारा शासन की साधारण त्रिस्तरीय प्रणाली की स्थापना की गई थी, वो है जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम पंचायत। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, नगर प्रशासन का कौन सा प्रकार छोटे शहरी क्षेत्रों का नियंत्रण करती है? नगर प्रशासन का कौन सा प्रकार छोटे शहरों को, शहरी क्षेत्रों को नियंत्रण करती है? तो इसका आंसर है नगर पालिका परिषद, है ना, नगर पालिका परिषद। ठीक है, तो ये सभी प्रश्नों को आपको ध्यान से याद रखना है, क्योंकि संडे को हम लोग टेस्ट लेते हैं, टेस्ट लेंगे, उसमें आपको पचहत्तर क्वेश्चन का टेस्ट में जो लोग रेगुलर वीडियो देख रहे हैं उसे सत्तर प्लस मार्क्स लाना है। ठीक है, तो सभी प्रश्नों को याद रखना आपको। नगर प्रशासन का कौन सा प्रकार छोटे शहरी क्षेत्रों का नियंत्रण करती है? तो नगर पालिका परिषद। नगर पालिका को किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था? तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत है। किस अनुसूची में है? तो ये है बारहवीं अनुसूची में है। और किस भाग में है नगर पालिका? तो भाग नौ के ए में है। ठीक, नेक्स्ट है, डैश पंचायत को मनमाने ढंग से काम करने से रोकती है, जैसे कि पैसों का दुरुपयोग या तो चुनिंदा लोगों की तरफदारी करना। तो ये कौन पंचायत को मनमाने ढंग से काम करने से रोकती है? ग्राम सभा, जिला कलेक्टर, सरपंच या तो सचिव? तो ये रोकती है ग्राम सभा, है ना। ग्राम सभा पंचायत को मनमाने ढंग से काम करने से रोकती है, जैसे कि पैसों का दुरुपयोग, चुनिंदा लोगों की तरफदारी करना, ये ग्राम सभा पंचायतों को मनमाने ढंग से काम करने से रोकती है। ठीक है, अच्छा, ग्राम सभा का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो ग्राम सभा का उल्लेख है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस का बी में है। ठीक, ग्राम सभा का उल्लेख अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के बी में है। और इसी तरह एक प्रश्न आता है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है और हमेशा रिपीट होते रहता है, ग्राम पंचायत का गठन किस अनुच्छेद में है? तो ग्राम पंचायत का गठन अनुच्छेद चालीस में है। ठीक है, याद रखना है, ग्राम पंचायत का गठन किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद चालीस में है। ठीक है, अच्छा, पंचायती राज व्यवस्था में सबसे ऊपर का निकाय कौन सा होता है? पंचायती राज व्यवस्था में सबसे ऊपर का निकाय होता है जिला परिषद। ठीक है, याद रखना है, पंचायती राज व्यवस्था में सबसे ऊपर का निकाय जिला परिषद होता है। नेक्स्ट है, ग्राम पंचायत के निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल कितना होता है? तो ग्राम पंचायत के निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल कितना होता है? तो वो होता है पाँच वर्ष होता है, ठीक है। ये याद रखना है, पाँच वर्ष होता है, ठीक है। अब यहाँ से कुछ प्रश्न याद रखना है आपको, जैसे कि ग्राम पंचायत के निर्वाचित प्रतिनिधियों का हो गया पाँच वर्ष। एक प्रश्न आता है कि पंचायत की अवधि जो है ये कितना होता है? आपको मालूम है पंचायत की अवधि जो होता है वो जनरली पाँच वर्ष होता है, ठीक है। यहाँ से थोड़ा सा हार्ड प्रश्न ये आता है कि पंचायत की अवधि जो है वो किस अनुच्छेद में है, ठीक है, जो कि रेलवे एनटीपीसी में ये प्रश्न पिछले बार पूछा गया था कि पंचायत की अवधि किस अनुच्छेद में है, तो वो है अनुच्छेद 243 के ई में है, ठीक। और दो तीन अनुच्छेद है जो कि यहाँ से एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। जैसे पंचायत की शक्ति किस अनुच्छेद में है, ये बिहार SSC सीजीएल में पूछा गया 2022 में, ठीक है। पंचायत की शक्ति किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद 243 के जी में है। और राज्य वित्त आयोग का गठन जो है वो किस अनुच्छेद में, तो 243 के आई में है, ठीक है। ये सभी क्या है, थोड़ा सा हार्ड प्रश्न में आ जाता है, ठीक है। ये लोग कई लोग जब एग्जाम में आ जाता है तो गलत कर देते हैं, ठीक है। तो याद रखना है इसको। और याद कैसे रहेगा आपको आसानी से, तो देखिए पंचायत की शक्ति पूछे और पंचायत की कार्यकाल है ना, अवधि, तो अवधि कितना होता है, पाँच वर्ष का, ठीक है। तो पाँच वर्ष जो है तो ए बी सी डी में देखिए पाँचवें स्थान पर कौन आता है, तो ई आता है, ठीक है। तो ई वाला टिक करना, ठीक है। पंचायत की अवधि यानी दिमाग में तुरंत आ जाएगा, पंचायत की अवधि पाँच वर्ष का होता है, तो पाँचवें स्थान पर कौन सा आता है, तो ई आता है, यानी 243 का ई हो जाएगा अनुच्छेद, ठीक है। और पंचायत की शक्ति जो है वो किस अनुच्छेद में, तो अनुच्छेद 243 के जी में। इसको ऐसे याद करिए कि बचपन में हम लोग खाते थे ना पार्ले जी, तो पार्ले जी खाने से शक्ति मिलती है, तो जी यानी शक्ति, यानी शक्ति जो है पंचायत की शक्ति पार्ले जी यानी कि 243 के जी में है, ठीक है। और यह क्या 243 के आई में क्या है, राज्य वित्त आयोग, तो आयोग आई, आयोग आई, ठीक है, आयोग आई, तो इसे रिलेट कर लेना। पंचायत जो पंचायत नहीं, राज्य वित्त आयोग है ना, राज्य वित्त आयोग का गठन है अनुच्छेद 243 के आई में है, ठीक है। और जो केंद्रीय वित्त आयोग का गठन किस अनुच्छेद में है, तो सेंट्रल वाला जो वित्त आयोग है उसका गठन है अनुच्छेद 280 में, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है। और यहाँ से एक अनुच्छेद याद रखिए क्या, ग्राम पंचायत का गठन किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद 40 में है। नेक्स्ट है, भारत में किस राज्य ने पहला ब्लॉकचेन जिला बनाने हेतु आवेदन दिया है? तो भारत में किस राज्य ने पहला ब्लॉकचेन जिला बनाने हेतु आवेदन दिया है, तो वो जिला है आपका तेलंगाना, ठीक है, तेलंगाना। तेलंगाना से और कौन सा प्रश्न आ सकता है कि तेलंगाना राज्य का गठन कब हुआ था, तो 2 जून 2014 को हुआ था, ठीक है। और तेलंगाना की राजधानी कहाँ है, हैदराबाद है। और तेलंगाना वो ऐसा राज्य है जहाँ पर विधान परिषद भी है, है ना। विधान परिषद कितने राज्यों में है, छः राज्यों में है। वो छः राज्य कौन कौन सा है, तो उसमें तेलंगाना भी है। छः राज्य कौन कौन सा है, देखिए वो है महाराष्ट्र, Andhra Pradesh, Bihar, याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश और तेलंगाना। ठीक है, आपको आसानी से याद भी होगा, आपको जो रेगुलर कर रहे हैं उनको याद करवाए थे क्या, महा आंध्रा बहरा काना, ये चार राज्य हो गया, उत्तर तेलंगाना, ठीक है, छह राज्य हो गया। महा आंध्रा बहरा काना यानी कि महा से महाराष्ट्र, आंध्रा आंध्र प्रदेश, बहरा यानी बिहार, काना यानी कर्नाटक, तो महा आंध्रा बहरा काना ये चार राज्य हो गया। उत्तर तेलंगाना, उत्तर तेलंगाना यानी उत्तर प्रदेश और तेलंगाना, ये छह राज्यों में विधान परिषद है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों का गठन एक ऐसे राज्य में नहीं किया जाता जा सकता है जिसकी जनसंख्या निम्नलिखित में से किससे अधिक न हो। क्वेश्चन फिर समझिए, भारतीय संविधान के अनुसार मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों का गठन एक ऐसे राज्य में नहीं किया जा सकता है जिसकी जनसंख्या निम्नलिखित में से किससे अधिक ना हो, तो 20 लाख से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, 20 लाख से अधिक अगर नहीं हो तो पंचायत राज का गठन नहीं किया जा सकता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है, 20 लाख से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 भी के अनुसार नगर पालिका का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आवश्यक आयु डैश है। तो नगर पालिका का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु जो होता है वो है 21 वर्ष है। ठीक है, 21 वर्ष, ये याद रखना है। ठीक है, 21 वर्ष। अच्छा, 21 वर्ष से याद आ रहा है आपको कि 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष चुनाव मतलब मतदान की आयु है ना, मतदान की आयु 21 वर्ष से 18 वर्ष किस संविधान संशोधन के तहत किया गया था? तो इकसठवां संविधान संशोधन के तहत किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ नवासी में। ठीक है, और बात आई यहाँ नगर पालिका का। ठीक है, तो नगर पालिका कौन सा संविधान संशोधन? चौहत्तरवां। और कौन सी अनुसूची? तो बारहवीं अनुसूची। और भाग कौन सा है? नगर पालिका भाग नौ का ए में है। भाग नौ में पंचायत, भाग नौ का ए में नगर पालिका, भाग नौ के बी में क्या था? सहकारी समिति। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं का प्रावधान है? तो कौन सी अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं का प्रावधान आपको बताएं ना, पंचायती राज कौन सा है? तो ग्यारहवीं है, पंचायती राज ग्यारहवीं अनुसूची। और नगर पालिका बारहवीं अनुसूची। पंचायत तिहत्तरवां संविधान संशोधन, नगर पालिका चौहत्तरवां संविधान संशोधन। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें याद रखना है। पंचायत भाग नौ में, नगर पालिका भाग नौ के ए में है। ठीक है, अच्छा, ये जो अनुच्छेद ऑप्शन में दिया हुआ है इस चारों काफ़ी महत्वपूर्ण है, मालूम ये चारों, क्योंकि देखिए भारतीय, भारत के संविधान में मूल संविधान में 8 अनुसूची थी और बाद में 4 अनुसूची जोड़ी गई थी और ये चारों अनुसूची यही सब है, ठीक है, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं। और ये चारों अनुसूची काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये चारों से ज़्यादा प्रश्न पूछा जाता है। तो बात करते हैं शुरुआत से, नौवीं से। नौवीं अनुसूची में क्या है, तो नौवीं अनुसूची में है भूमि सुधार संबंधी, और दसवीं में दल बदल, दसवीं दल बदल, ग्यारहवीं पंचायत, बारहवीं नगर पालिका। नेक्स्ट है तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम के अनुसार पंचायत का कार्यकाल कितना है, तो पंचायत का कार्यकाल 5 वर्ष है। ऑप्शन नंबर 4 में हो गया, पंचायत का कार्यकाल 5 वर्ष है। इस ये, ये बात जो है किस अनुच्छेद में कहा गया, तो पंचायत का 5 वर्ष, पांचवें स्थान पर कौन सा आता है, ई, यानी 243 का ई में है, ठीक। और 243 का ई में है पंचायत का कार्यकाल। और आपको क्या बताए थे, शक्ति किस में है, तो पार्ले जी, यानी 243 का जी में है। और वित्त आयोग आई 243 का आई में है, ठीक है। अच्छा, वर्तमान में जो भारत में पंचायती राज व्यवस्था है वो कौन से स्तरीय है, तो वर्तमान में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है 11 जुलाई 2021 में निम्नलिखित में से कौन केंद्रीय पंचायती राज मंत्रालय में राज्य मंत्री बने, है ना, जुलाई 2021 में। तो ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन केंद्रीय पंचायती राज मंत्रालय में राज्य मंत्री बने, तो वो बने थे कपिल मोरेश्वर पाटिल, कपिल मोरेश्वर पाटिल, ठीक है। और ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्रालय की स्थापना कब हुआ था, ठीक है, ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्रालय की स्थापना कब हुआ ये पूछा जाए तो ये हुआ था 27 मई 2004 में हुआ था। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर टाइप 9 शुरू होता है ना, टाइप 9 शुरू होता है। यहाँ पर क्या है, भाषा से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है कि भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में कौन सी भाषाएं बाद में जोड़ी गई, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये 8वीं अनुसूची बा-, 22 भाषा कौन कौन की भाषा जोड़ा गई है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, एग्जाम में अक्सर हमेशा आपको आते रहेगा, मिलते रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं, ये बोला क्या 8वीं अनुसूची में कौन सी भाषाएँ बाद में जोड़ी गई, ठीक है। तो इसको हम लोग पढ़ते हैं डिटेल से, ठीक है। यहाँ से प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, पूछा गया था। देखिए एक प्रश्न है जो कि सिंधी भाषा को कब जोड़ा गया, ये प्रश्न जो रेलवे एनटीपीसी का एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था, बिहार SSC सीजीएल का जो एग्जाम हुआ 2022 में उसमें भी पूछा गया था कि सिंधी भाषा को संविधान में कब जोड़ा गया, 8वीं अनुसूची में कब जोड़ा गया था। तो देखिए मूल संविधान में कितना भाषा थी, 14, ठीक है, बाद में 8 भाषा जोड़ी गई, ठीक है। और ये भाषा कब कब जोड़ी गई, ठीक है। और कौन कौन सी भाषा है वो सभी ध्यान रखना है, कई प्रकार के यहाँ प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो बात करते हैं, पहले जोड़ा गया था सिंधी, ठीक है, वो आठों भाषा आपको बताते हैं कौन कौन सा है। सिंधी जोड़ा गया था उन्नीस सौ सड़सठ में, ठीक है, याद कैसे रख लेना है, सिंधी सड़सठ, सिंधी सड़सठ, सिंधी सड़सठ, ठीक है, तो सिंधी सड़सठ, तो ये आसानी से वहाँ ऑप्शन से आसानी से टिक हो जाएगा, ठीक है, याद रहेगा सिंधी सड़सठ। फिर तीन भाषा को जोड़ा गया था उन्नीस सौ बिरानवे में, कौन कौन सा था, तो नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, ये तीनों भाषा को उन्नीस सौ बिरानवे में जोड़ा गया था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, याद रखना है इसे नमक, नमक यानी नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, ठीक है, नमक, तो तीन भाषा हो गया, यानी कि टोटल कितना हुआ, चार अभी तक हो गया, ठीक है। फिर चार भाषा को जोड़ा गया था दो हज़ार तीन में, वो चार कौन सा था, वो था बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली। याद ऐसे रखना है, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली, तो टोटल हो गया आठ भाषा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। अब इसमें यहाँ का पूछा कि आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषाएं बाद में जोड़ी गई, तो देख लीजिए बाद में यही सब है, इसमें से जो रहेगा वही होगा आंसर, ठीक है। तो इसमें से जैसे सिंधी है ना, बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली, सिंधी सड़सठ में जोड़ा गया था, ठीक है। नमक जोड़ा गया था उन्नीस सौ बिरानवे में, यानी कि नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी। तो ये देखिए ये चारों भाषा जो कि बाद में जोड़ा गया था, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। तो ऐसे याद रखना है। एक बार फिर समझिए, सिंधी सड़सठ, नमक यानी कि नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी उन्नीस सौ बिरानवे, अब चार को जोड़ा गया था बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली दो हज़ार तीन में। बिहार के लिए खास करके आपसे मैथिली क्वेश्चन पूछा जाएगा, मैथिली भाषा को संविधान में कब जोड़ा गया था आठवीं अनुसूची में, दो हज़ार तीन में, है ना, मैथिली। तो ध्यान रखना, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली, बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली। अच्छा, और बात करते हैं कुछ प्रश्न जो कि आता है एग्जाम में, तो मतलब इसे पढ़ना है जो कि कोई भी प्रश्न छूटे नहीं, ठीक है। संघ की राजभाषा ये किस भाग में है? संघ की राजभाषा है भाग सत्रह में और अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक है, ठीक है। और आठवीं अनुसूची में ऐसे प्रश्न आएगा आपसे कि आठवीं अनुसूची में कितनी भाषा का उल्लेख है, तो बाईस भाषाओं का उल्लेख है। एक प्रश्न ऐसे उल्टा के भी पूछ लिया जाता है, बाईस भाषाओं का उल्लेख कौन सी अनुसूची में, तो आठवीं अनुसूची में, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें ध्यान रखना है, एक एक पॉइंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, तो सही सुमेलित इसमें से कौन सा नहीं है, ठीक है। चेक करते हैं, आठवीं अनुसूची में भाषा ये तो सही है, फिर दसवीं अनुसूची में शपथ प्रारूप ये गलत है, क्योंकि दसवीं अनुसूची में है क्या है दल, ये सॉरी दूसरी यहाँ लिखा है ना, दूसरी अनुसूची में शपथ दिया हुआ है, तो ये भी गलत है, क्योंकि इस दूसरी में है वेतन, मालूम दूसरी में क्या है वेतन दिया हुआ है, और चौथी अनुसूची में है तो ये गलत हो जाता है ना, सही सुमेलित पूछा कौन नहीं है तो यही गलत हो जाएगा, क्योंकि दूसरी में है वेतन के बारे में है ना, जो सभी जो प्रमुख पद है बड़े बड़े पद उसके वेतन के बारे में दिया हुआ है। चौथी अनुसूची में राज्यसभा में स्थानों का आवंटन ये सही है, दसवीं दल बदल ये सही है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो ये गलत है, ठीक है। और एक चीज़ ये भी ध्यान रखना है कि मूल संविधान में बाईस भाग था, उसमें आ, आठ अनुसूची थी, तीन सौ अनु तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद था, ठीक है। बाईस भाग आठ अनुसूची तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद था। वर्तमान में क्या है, पच्चीस भाग है, बारह अनुसूची है और लगभग चार सौ चौवालीस अनुच्छेद है। नेक्स्ट है, अब एक बार क्या है, पूरी अनुसूची के बारे में आपको बता देते हैं, ठीक है। तो क्योंकि अनुसूची से प्रश्न आता है, आपसे एक भी प्रश्न छूटे नहीं, ठीक है। तो सभी अनुसूची को यहाँ पर ये इसमें ऐड किए हुए हैं, तो आप एक बार अनुसूची के बारे में पढ़ लीजिए तो आपको आसानी से सभी प्रश्न याद रहेगा। जैसे पहले चार अनुसूची के बारे में देखते हैं, पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी। तो पहली अनुसूची में क्या है, तो वो है राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची है, ठीक है। और दूसरी अनुसूची में वेतन के बारे में, यानी कि इसमें राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, राज्यपाल, विधानसभा अध्यक्ष, लोकसभा के अध्यक्ष, यानी कि ये सभी बड़े पद जो है इस सब के बारे में वेतन का प्रावधान शामिल है। तीसरी अनुसूची में शपथ है ना, और चौथी अनुसूची में है सीटों का आवंटन। अब ये चार अनुसूची पहले याद करना है, ठीक है। कैसे याद करना है, जैसे मान के चलिए आप कहीं गए हैं इंटरव्यू के लिए, ठीक है, तो आपको बताया जाता है, जैसे आपको मालूम है कि ये जगह है, जैसे कोई भी संस्था बनती है तो एक क्षेत्र आपको मिलता है, है ना, राज्य, राज्य या केंद्र शासित प्रदेश जैसे है तो एक क्षेत्र है। अब आपको ये क्षेत्र दिया दिया गया, उसके बाद आप जैसे ही जाते हैं तो आपको वेतन के बारे में जानने की इच्छा होती है ना कि आप वेतन कितना है, तो पहले वेतन बात करते हैं, तभी फिर वेतन अगर जम जाता है कि हाँ वेतन अच्छा मिल रहा है, तो फिर आप शपथ लेते हैं कि चलो हम नौकरी करेंगे, ठीक है, तो शपथ लेते हैं, ठीक है, शपथ लेते हैं तो आपको फिर जब जैसे कि शपथ ले लेते हैं तो फिर आपको सीट दिया जाता है ना, सीटों का कि आप यहाँ पर ड्यूटी करना है, आपको सीटों का आवंटन कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये चार अनुसूची इसी तरह से रिलेट करके याद रखना है कि पहले संघ और राज्य क्षेत्र हो गया, फिर वेतन के बारे में बात करेंगे, दूसरी अनुसूची हो गया वेतन, फिर शपथ तीसरी अनुसूची, फिर सीट आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। तो चौथी अनुसूची में सीटों का आवंटन हो गया, ठीक है। तो ये चार अनुसूची आपको याद रखना है, पहली राज्य और केंद्र शासित, दूसरा है वेतन, और तीसरा शपथ, और चौथा सीट, ठीक है। ये चार अनुसूची हो गया। फिर पांचवी और छठी क्या है, पांचवी में अनुसूचित क्षेत्रों और जनजातियों का प्रशासन एवं नियंत्रण, और छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम और लद्दाख में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के लिए प्रावधान है। यानी कि पांचवी और छठी में दोनों में एस सी एस टी से रिलेटेड है, लेकिन छठी में क्या है, कुछ विशेष राज्य है, यानी कि असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम और लद्दाख में जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन के लिए प्रावधान है।
सातवीं अनुसूची में क्या है? सातवीं अनुसूची में है संघ और राज्य के बीच शक्तियों और कार्यों का आवंटन। इसमें तीन अनुसूची, तीन सूचियाँ आती है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, ठीक है। तो इसमें रिलेट ऐसे करना है, सातवीं अनुसूची में क्या है? तो सातवीं अनुसूची में है शक्ति, है ना, सातवीं शक्ति, शक्ति का बंटवारा है केंद्र और राज्य के बीच। सातवीं अनुसूची शक्ति, सातवीं शक्ति। आठवीं में क्या है? भाषा का उल्लेख है, है ना। आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है, इसमें बाईस भाषाओं को पूरा दिया हुआ है, ठीक है। इसका पीडीएफ भी डाल देंगे, आप लोग देख लीजिएगा। नौवीं अनुसूची में क्या, अब ये जो बाद में अनुसूची जोड़ा गया था, है, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं, काफ़ी महत्वपूर्ण है। नौवीं अनुसूची में है जो उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम संशोधन द्वारा जोड़ा गया। इसमें भूमि स्वामित्व, भूमि कर, रेलवे उद्योगों से संबंधित अधिनियम और आदेश शामिल है। संपत्ति का अधिकार अभी मौलिक अधिकार नहीं है, ठीक है। तो नौवीं अनुसूची जो है ये भूमि सुधार संबंधी है, ठीक है। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण चीज़ याद रखना है क्या, कि जो नौवीं अनुसूची है, नौवीं अनुसूची में ये भारत का में जो संविधान में पहला संशोधन जो हुआ था ये कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। अब प्रथम संशोधन के तहत ही नौवीं अनुसूची जोड़ा गया था, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। फिर दसवीं में क्या दल बदल होगा, है, दसवीं दल बदल, दसवीं में, और दसवीं अनुसूची से ये भी याद रखना है आपको मालूम कि ये कौन सा संविधान संशोधन के तहत दसवीं अनुसूची जोड़ा गया, ये भी पूछा जाता है। तो दसवीं अनुसूची जो है ये बावनवां संविधान संशोधन, उन्नीस सौ पचासी और दल बदल, ठीक है। ये चारों पॉइंट याद रखना आपको, दसवीं अनुसूची दल बदल, दसवीं दल बदल और बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी, ग्यारहवीं में पंचायत, बारहवीं में नगर पालिका, ठीक है। तो ये तो आपको बार बार बताते हैं। ग्यारहवीं में है पंचायत से रिलेटेड और बारहवीं अनुसूची में है ये नगर पालिका, ये जो कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन है, ये चौहत्तरवां संविधान संशोधन है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का एक सौवां संशोधन देश प्रदान करता है। तो एक सौवां संशोधन ये क्या है? तो ये इसमें है भारत द्वारा क्षेत्रों को प्राप्त करना और बांग्लादेश में कुछ क्षेत्रों का हस्तांतरण करना, ये है सौवां संविधान संशोधन में। तो जो कुछ नए संशोधन हुए हैं उसको आपको याद रखना है, ठीक है, जो कि पूछे जाने की पूरी संभावना रहेगी, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्नों में आएगा कि जो जैसे कि लास्टेस्ट जो हुआ है, जैसे एक सौ एक एकवां संविधान संशोधन, एक सौ दोवां, एक सौ तीनवां, एक सौ चारवां, एक सौ पाँचवां, एक सौ छठा, तो अभी तक है ना एक सौ छः संविधान संशोधन हो चुका है, सबसे लाटेस्ट है एक सौ छवां, ठीक है। तो सबको आपको ध्यान से नोट करिएगा, सबको बताते हैं आपको। एक सौ सोवां तो हो गया क्या, भारत द्वारा क्षेत्रों को प्राप्त करना और बांग्लादेश में कुछ क्षेत्रों का हस्तांतरण, ठीक है। एक सौ एकवां संविधान संशोधन में क्या है, एक सौ एकवां संविधान संशोधन में क्या है, तो इसमें है जी, जीएसटी के बारे में, है ना। एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत भारत में जीएसटी की शुरुआत हुई थी ना। जीएसटी की शुरुआत हुई थी क्यों संविधान संशोधन के तहत, एक सौ एकवां, ठीक है। तो याद रखना जीएसटी किससे रिलेटेड है, तो मुद्रा से रिलेटेड है, है ना। जीएसटी टैक्स से रिलेटेड है। तो मुद्रा से जैसे हम लोग देते हैं ना दक्षिणा में क्या एक सौ एक रुपया, ठीक है, तो वहाँ से रिलेट करके रखिएगा। एक सौ एक जो है रुपया यानी मुद्रा से रिलेटेड है, यानी जीएसटी, ठीक है। तो एक सौ एकवां, ठीक है, एक सौ एक रुपया देते हैं तो ये जीएसटी से रिलेटेड है, ठीक है। एक सौ दोवां क्या है, तो एक प्रश्न आएगा कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किस संविधान संशोधन के तहत हुआ था, तो एक सौ दोवां संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन हुआ था। एक सौ तीनवां संविधान संशोधन में क्या है, एक सौ तीनवां में है ई डब्ल्यू एस, ठीक है, यानी कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए दस प्रतिशत का आरक्षण जो है एक सौ तीनवें संविधान संशोधन में है। इसको थोड़ा सा ऐसे रिलेट कर लीजिए। देखिए थोड़ा सा रिलेट करके याद रखते हैं ना, तो क्या है, ऑब्जेक्टिव टाइप का आपका एग्जाम रहता है, तो आपको एग्जाम में तुरंत आंसर पे दिमाग चला जाता है कि यही आंसर इसका होगा, ठीक है। भूले हुए चीज़ भी याद हो जाता है, ठीक है। जैसे एक सौ तीनवां संविधान संशोधन में ई डब्ल्यू एस, तो इसमें तीन लेटर है, तीनवां संविधान है ना एक सौ तीनवां, इसमें तीन लेटर वाला है ना ई डब्ल्यू एस, यानी एक सौ तीनवां संविधान संशोधन हो जाएगा, ठीक है, ई डब्ल्यू एस, ठीक। अब एक सौ चारवां संविधान संशोधन में क्या है, तो उसमें है लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन के लिए सीटों के आरक्षण को समाप्त कर दिया है, यानी कि जो दो सीट का एंग्लो इंडियन को जो नियुक्त करते थे ना राष्ट्रपति लोकसभा में, तो उसको समाप्त कर दिया गया है एक सौ चारवां संविधान संशोधन के तहत। और एक सौ चारवें संविधान संशोधन के तहत ही एस सी एस टी के लिए आरक्षण को दस साल तक बढ़ा दिया है, ठीक है। अब देखिए चा एक सौ चार तक हो गया, तो भूला ना जाए, एक बार फिर से रिपीट करिए। एक सौ एक सौ एकवां में क्या है, जी एस टी, एक सौ दोवां में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन, एक सौ तीनवां तीन लेटर वाला ई डब्ल्यू एस, एक सौ चारवां में जो एंग्लो इंडियन का जो आ, सीटों का आरक्षण था वो समाप्त कर दिया और एस सी एस टी के लिए आरक्षण को दस साल तक बढ़ा दिया। अब एक सौ पाँचवां में क्या है, राज्य सरकार को शैक्षणिक और सामाजिक रूप में वंचित ओबीसी को मान्यता देने का अधिकार है। फिर समझिए एक सौ पाँचवां संविधान संशोधन क्या है, राज्य सरकार को शैक्षणिक और सामाजिक रूप में वंचित ओबीसी को मान्यता देने का अधिकार है।
ठीक है। और एक सौ छवां संविधान संशोधन क्या है कि लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं को 33% जो आरक्षण प्रदान करने का प्रावधान है, एक सौ छवां संविधान संशोधन है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है और करंट अफेयर के दृष्टि से भी कतई जहर प्रश्न है, जो कि अभी हाल ही में 33% जो आरक्षण प्रदान किया गया है लोकसभा और राज्य विधानसभा में महिलाओं को, वो एक सौ छवां संविधान संशोधन के तहत ये प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। अच्छा, संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस भाग में है, ठीक है, तो सभी चीज़ें याद रखना है, एक भी प्रश्न छूटने ना पाए। संविधान संशोधन की प्रक्रिया है भाग 20 में है और किस अनुच्छेद में है, अनुच्छेद 368 में है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से लिया गया है, तो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जिला योजना समिति का गठन होता है? तो जिला योजना समिति का गठन होता है ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो यह अनुच्छेद 243 का जेड डी के अंतर्गत है ना, अनुच्छेद 243 के जेड डी के अंतर्गत होता है, ठीक है। चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम मसौदा पंचायतों और नगरपालिकाओं के लिए जिला योजना समिति की स्थापना का प्रावधान करता है, ठीक है। यहाँ से दो प्रश्न पूछा जाता है, डायरेक्ट ये आ जाता है कि पंचायत जो है ये किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक है। तो पंचायत जो है ये पंचायत है अनुच्छेद 243 से 243 के ओ तक है, ठीक है। और नगर पालिका है ये अनुच्छेद 243 के ओ के बाद क्या आएगा, पी, 243 के पी से है जेड जी तक है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा कि नगर पालिका का जो प्रावधान है तो अनुच्छेद इसी तरह सब रहेगा, तो ध्यान रखना है कहाँ से कहाँ तक, 243 के पी से 243 के जेड जी तक है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को संविधान की किस अनुसूची में सूचीबद्ध किया गया है? भारत के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को, तो ये किस अनुसूची में है? तो ये पहली अनुसूची में है ना, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जो है वो पहली अनुसूची में। दूसरी में क्या बताएं, दूसरी में वेतन के बारे में है कि जैसे आपको क्षेत्र के बारे में बताया जाता है, फिर वेतन, वेतन अगर पसंद आ जाता है तो शपथ लेते हैं, तीसरा हो गया शपथ, फिर सीट अपना ग्रहण कर लेते हैं कि यहाँ पे बैठ के ड्यूटी करना है, ठीक है। तो चौथी में है सीटों का आवंटन, और जो लास्ट लास्ट वाला चार है अनु अनुसूची वो भी याद रखना है। नौवीं अनुसूची भूमि सुधार संबंधी है, दसवीं दल बदल, ग्यारहवीं पंचायत और बारहवीं अनुसूची में क्या है नगर पालिका। नेक्स्ट है भारत के संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद के तहत सुनिश्चित की गई है? तो प्रेस की स्वतंत्रता है अनुच्छेद 19 में है, ठीक है। बोलने की स्वतंत्रता और वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो है ये अनुच्छेद 19 में है, ठीक है। अनुच्छेद 15 में क्या है? तो इसमें है धर्म, जाति, लिंग या तो जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। और अनुच्छेद 17 में क्या है? सबसे ज़्यादा अगर प्रश्न पूछा गया है तो अनुच्छेद 17 से, ठीक है। तो का, ये कभी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको याद रखना है। तो अनुच्छेद 17 में है अस्पृश्यता का अंत, यानी कि छुआछूत का अंत। तो अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता रिलेट करके थोड़ा सा याद रखना है। अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता, 17 अस्पृश्यता, 17 अस्पृश्यता का अंत, ठीक है। और अनुच्छेद 21 में क्या है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। और अनुच्छेद 21 जब भी आए तो तुरंत दिमाग में आना चाहिए कि मौलिक, वैसा मौलिक अधिकार है ये जो कि आपातकाल के दौरान इसे निलंबित नहीं किया जा सकता है। वो अनुच्छेद 20 और 21 है जिसे निलंबित नहीं किया जा सकता है आपातकाल के दौरान भी, ठीक है। तो अनुच्छेद 21 में है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारत में किसका संशोधन विशेष बहुमत के द्वारा ही किया जा सकता है? तो वो है अनुच्छेद 368 के द्वारा संविधान के संशोधन। संविधान का संशोधन जो है ये विशेष बहुमत के द्वारा ही किया जा सकता है। और संविधान संशोधन किस भाग में है? तो भाग 20 में है और अनुच्छेद 368 में है। और कहाँ से लिया गया है? तो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें याद रखना है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद उपाधियों के अंत से संबंधित है? तो उपाधियों का अंत है अनुच्छेद 18 में। जो समानता का अधिकार है अनुच्छेद 14 से 18 तक है। इसमें कितने प्रकार के समानता का अधिकार हो गया? 5 प्रकार के, 14, 15, 16, 17, 18। तो ये जो 18 में है ये उपाधियों का अंत है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, ये भी अनुच्छेद काफ़ी महत्वपूर्ण है, याद रखना है। अनुच्छेद 51 में क्या है? तो है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना, ठीक है। और यहाँ पर कन्फ्यूजन हो सकता है आपको, अनुच्छेद 51 का ए में यानी अनुच्छेद 51 का को में है मौलिक कर्तव्य, लेकिन अनुच्छेद 51 में क्या है? अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना। अनुच्छेद 50 में क्या है? कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण। और अनुच्छेद 32 में क्या है? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। अनुच्छेद 32 में है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि एक प्रश्न ये भी आता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है ये किस अनुच्छेद के तहत रिट जारी करता है? तो अनुच्छेद 32 के तहत रिट जारी करता है। और हाई कोर्ट अनुच्छेद 226 के तहत रिट जारी करता है, ठीक है। रिट कितने होता है? 5 होता है। और अनुच्छेद 32 से एक प्रश्न क्या आता है कि एक आता है ना कि भीमराव अंबेडकर ने किस अनुच्छेद को संविधान का हृदय और आत्मा कहा था? तो अनुच्छेद 32 को ही कहा था, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें याद रखना है। नेक्स्ट है, भीमराव अंबेडकर के अनुसार कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद है? तो वही होगा अनुच्छेद 32, जिसे संविधान का हृदय और आत्मा कहा था, ठीक है। तो ये याद रखना है। तो ये दोनों प्रश्न पूछा जाता है, एक तो ये पूछिएगा सबसे महत्वपूर्ण, और एक प्रश्न ये भी पूछ लिया जाएगा कि किस अनुच्छेद को भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा कहा था? तो अनुच्छेद 32 को कहा था। अनुच्छेद 32 के तहत ही सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है और अनुच्छेद 32 को में ही संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। यहाँ पर क्या है, अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 21 में क्या है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। अनुच्छेद छप चौबीस में क्या है, तो अनुच्छेद 24 में है और अनुच्छेद 23, ये दोनों अनुच्छेद है, ये दोनों में कन्फ्यूजन आपको होता है, इसलिए यहाँ पर ऐसे समझिए कि अनुच्छेद 24 में है 14 वर्ष से कम बच्चों को कारखानों में प्रतिबंध, और अनुच्छेद 23 में है कि मानव तस्करी और जबरन श्रम पर रोक, ठीक है। ये दोनों में कभी-कभी आपको कन्फ्यूजन हो जाता है कि कौन सा किस में है, ठीक है। तो ध्यान ऐसे रखना है कि देखिए अनुच्छेद 24 जो है वो 14 वर्ष, देखिए चौ चौ दोनों में आ रहा है ना, 24 14, 24 में क्या है, 14 वर्ष से कम बच्चों को कारखानों में प्रतिबंध है, है ना, यानी काम करना, काम करने पर, रोजगार पर प्रतिबंध है, ठीक है। चौबीस चौदह, चौबीस में है 14 वर्ष से कम बच्चों को कारखानों में प्रतिबंध है। तो यहाँ से मेन चीज़ें ध्यान रखना है बस, चौबीस, चौ से चौबीस, चौ से चौदह वर्ष तक के कम बच्चों को। और अनुच्छेद 23 में हो जाएगा मानव तस्करी और जबरन श्रम पर रोक हो जाएगा, ठीक है। अनुच्छेद 256 में क्या है, तो राज्यों और संघ के दायित्व का उल्लेख है अनुच्छेद 256 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद आपातकाल से संबंधित है? तो आपातकाल से ये भी संबंधित है, ये भी है और ये भी है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, ठीक है। आपातकाल जो है, आपातकालीन प्रावधान जो है किस भाग में है, भाग 18 में है और अनुच्छेद तीन सौ बावन से छप्पन तक है, तीन सौ बावन से 360 तक है, ठीक है। तो आपातकालीन प्रावधान भाग 18 और अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 तक है और किस देश से लिया गया है, तो ये जर्मनी से लिया गया है, ठीक है। अब ये दोनों, ये तीनों अनुच्छेद ये अपने आप में कतई जहर प्रश्न है, जब भी एग्जाम में आता है हमेशा आता है, बार बार आता है और पूछा जाता है हमेशा, ठीक है। तो अनुच्छेद तीन सौ बावन में क्या है, राष्ट्रीय आपात है, और अनुच्छेद 356 में राष्ट्रपति शासन है, अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपात है। अनुच्छेद तीन सौ बावन जो है ये भारत में कितनी बार लगा है, यानी कि राष्ट्रीय आपात भारत में कितनी बार लगा है, तो 3 बार लगा है। कब कब लगा था, उन्नीस सौ बासठ में, ये उन्नीस सौ बासठ और फिर आया था उन्नीस सौ इकहत्तर में, फिर उन्नीस सौ पचहत्तर में। उन्नीस सौ बासठ में जब भारत और किसके बीच, चीन के बीच युद्ध हुआ था ना, और उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध के कारण हुआ था, और उन्नीस सौ पचहत्तर में आंतरिक अशांति के कारण लगा था, ठीक है। और अच्छा, ये जो तीन सौ छप्पन है राष्ट्रपति शासन, ये सबसे पहले किस राज्य में लगा था? तो ये लगा था सबसे पहले पंजाब में। बिहार में अब तक राष्ट्रपति शासन कितनी बार लगा है? तो आठ बार लगा है, ठीक है। और अनुच्छेद तीन सौ साठ में क्या, वित्तीय आपात, वित्तीय आपात भारत में कितनी बार लगा अब तक? तो वित्तीय आपात अब तक एक बार भी नहीं लगा है, ठीक है। तो ये सारे प्रश्नों को आपको याद रखना है, ठीक है। तो आज की वीडियो इतना तक ही रहने देते हैं। और पिछली वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि सीबीआई के प्रमुख कौन है, तो प्रवीण सूद है, है ना। सीबीआई के प्रमुख कौन है? प्रवीण सूद। और आज का क्वेश्चन है कि संघ लोक सेवा आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन है, यानी कि यूपीएससी का वर्तमान अध्यक्ष कौन है। तो इसका आंसर आप कमेंट में दीजिएगा, और कोई भी डाउट हो तो कमेंट में पूछिएगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखना है कि आपकी मुस्कान एक अनमोल खजाना है, इसे छोटी-छोटी बातों में खोने ना दें। देखिए, ज़िंदगी में दो ही चीज़ अति महत्वपूर्ण है, याद रखना है आपको हमेशा, आपका प्रेम और मुस्कान, ठीक है। आपकी एक चीज़ याद रखना है हमेशा कि देखिए, नौकरी अपनी जगह है, लेकिन नौकरी के साथ साथ उतना ही महत्वपूर्ण है आपका व्यवहार, ठीक है, बिहेवियर। आपका बिहेवियर विनम्र और ईमानदार होना चाहिए, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। नौकरी से ज़्यादा भी महत्वपूर्ण हो जाता है आपका विनम्र होना और ईमानदार होना, ठीक है। तो आपका प्रेम और मुस्कान एक अनमोल खजाना है, हमेशा हमेशा याद रखना है इसको, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद दोस्तों।